सभी किसान भाइयों को नमस्कार। आप जितना जागरूक होंगे उतने ही अपनी खेती में पैसे बचा पाएँगे। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गन्ने में कल्चरल ऑपरेशन की और जानेंगे कि कल्चरल ऑपरेशन करके हमें क्या-क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। जैसा कि आपने देखा ही होगा, गन्ने में काफ़ी खरपतवार हो जाता है। यह तो आपको पता ही है कि खरपतवार हमारे गन्ने की फसल के हिस्से के पोषक तत्वों को लेते हैं, जिससे गन्ने की बढ़वार और पैदावार सीधे तौर पर प्रभावित होती है। इसके साथ-साथ ये खरपतवार और भी नुकसान पहुंचाते हैं। यह खरपतवार कई कीड़े और बीमारियों के घर भी होते हैं। उदाहरण के तौर पर गन्ने में एक कीड़ा लगता है जिससे पत्ता इस तरह से दिखाई देता है। आप देख रहे हैं इसमें सफ़ेद सफ़ेद धब्बे नजर आते हैं और ये धब्बे बाद में लाल हो जाते हैं क्योंकि कीड़े ने इस जगह से रस चूस लिया होता है। यह कीड़ा मुख्यतः खरपतवार में रहता है। इस कीड़े को हम वेबिंग माइट कहते हैं। इसके नियंत्रण के लिए हम गन्ने में स्प्रे करते रहते हैं, लेकिन खरपतवार की वजह से ये दोबारा फिर गन्ने में आ जाता है। और भी बहुत सारी बीमारियाँ हैं जो खरपतवार से सीधे गन्ने को प्रभावित करती हैं। अब कल्चरल ऑपरेशन द्वारा सबसे पहले हमें गन्ने के अंदर खरपतवार को नष्ट करना है। एक तो हम निराई गुड़ाई कर सकते हैं, लेकिन आपको पता है ये बहुत महँगी पड़ती है। दूसरा, हम ट्रैक्टर और पावर टिलर का उपयोग कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें अगर हम ट्रैक्टर का उपयोग करते हैं तो छोटा ट्रैक्टर, छोटा कल्टीवेटर और रीजर की ज़रूरत पड़ती है और यही सारे काम हम पावर टिलर से भी अब बड़े आसानी से कर सकते हैं। दोनों ही तरीके सही हैं और इन दोनों तरीकों का उपयोग हम तभी कर सकते हैं जब हमने गन्ना वाइड रो में लगाया हो। सभी किसान भाइयों से निवेदन है कि हमें जितना भी गन्ना लगाना है वो सभी गन्ना वाइड रो में ही लगाया जाए। एक तो सभी कल्चरल ऑपरेशन आराम से हो जाते हैं, दूसरा हार्वेस्टर भी वाइड रो में ही चलता है। इसके अलावा और बहुत से फायदे होते हैं। इसके बाद दूसरा कल्चरल ऑपरेशन हमें यह करना है कि गन्ने में जितने भी सूखे पत्ते हैं और बीमारीग्रस्त पत्ते हैं वो सभी हमारे खेत से हमने बाहर निकाल देने हैं ताकि वह किसी भी बीमारी और कीड़े का घर न बन पाए। इसके बाद तीसरा कल्चरल ऑपरेशन टॉप बोरर नियंत्रण के लिए किया जाता है। ये सभी गन्ना किसान को पता है, गन्ने में सबसे खतरनाक कीड़ा टॉप बोरर ही कहलाता है। ये सबसे ज़्यादा नुकसान करता है गन्ने में, जिसको हम हिंदी में चोटी भेदक भी कहते हैं। इस समय हम गन्ने में जितने भी प्रभावित पौधे हैं उन सभी प्रभावित पौधों को चक्कू की मदद से नीचे से काट देंगे। इसके बाद खेत में पत्ते के नीचे देखेंगे कि कहाँ कहाँ चोटी भेदक ने अंडे दे रखे हैं और उन सभी को हम ध्यान से नष्ट कर देंगे। और एक बात ज़रूर ध्यान रहे, चोटी भेदक से प्रभावित पौधे हमें खेत के पास नहीं रखने हैं, इनको कहीं दूर ज़मीन में दबा देना है ताकि वहाँ से तितलियाँ ना बन पाएँ, जिसको हम इंग्लिश में मोथ कहते हैं। नहीं तो ये मोथ फिर से हमारे खेत में आ जाएंगी और वही चक्कर, जिस चक्कर से हम बचना चाह रहे थे, वो चक्कर इनका दोबारा से शुरू हो जाएगा। किसान भाइयों, अगर आप इन सभी कल्चरल ऑपरेशन को करते हैं तो निश्चित ही आपकी गन्ने की पैदावार बढ़ जाएगी। सभी किसान भाइयों को इसी तरह की जानकारी के लिए किसान भाई इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि कृषि संबंधित और ग्रामीण भारत से संबंधित सभी वीडियो आप तक पहुंच सकें। धन्यवाद।